हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मैं हूं आपका अपना दोस्त parvej mirza और आप देख रहे हैं technical mirza group. और मैं आज आपको बताने वाला हूं जो इंच साइज़ के बोल्ट आते हैं उनके Spanner Size हम लोग कैसे निकाल सकते हैं। क्योंकि आपने देखा होगा, आप इंडस्ट्रीज़ एरिया में अगर जाते होंगे तो इंडस्ट्रीज़ एरिया में मशीन में जो बोल्ट आते हैं वो सब एम एम साइज़ में होते हैं। और कहीं-कहीं हम लोगों को देखने को मिलते हैं कि सौ साइज़ में जो बोल्ट आते हैं हम उसमें स्पैनर कैसे लगाएँ। तो आज मैं आपको फार्मूला बताने वाला हूँ उसका। जो हमारा एम एम साइज़ के स्पैनर होते हैं वही स्पैनर हमारे सौ साइज़ के बोल्ट में लग सकते हैं, लेकिन उसका फार्मूला कैसे होता है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो बिना कोई देरी किए चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो मैं आपको बता दूं, जो हमारे इंच साइज़ के जो बोल्ट होते हैं वो ज़्यादातर हम लोगों को जो पाइपलाइन सब होती हैं उनके फिनिश में यूज़ होते हैं। तो वही मैं आज आपको बताने वाला हूं कि हमारे सूत में एम एम वाले हम कैसे लगाएं। तो देखिए अभी हम शुरू करते हैं। ये एक मैंने लिखा है दो सूत, यानी कि जो दो सूत का बोल्ट आता है उसका जो हेड होता है हम उस पर चाबी लगाएंगे। जो स्पैनर है हमारा, नॉर्मली उसको चाबी पाने बोलते हैं, उसको हम कैसे साइज निकालते हैं। तो देखिए यहाँ पे दो सूत, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से हमने दो उठाया, दो मल्टीप्लाई पाँच प्लस वन, तो दो मल्टीप्लाई हमारा हुआ, दो मल्टीप्लाई पाँच हुआ और प्लस हमने इसमें कर दिया एक, तो हमारा आया ग्यारह एम एम। तो हमारा जो दो सूत के बोल्ट में स्पैनर लगेगा वो होगा हमारा ग्यारह एम एम का। तो देखा आपने, यहाँ से हमने सिर्फ दो उठाया, दो को मल्टीप्लाई कर दिया पाँच से, उसमें प्लस कर दिया एक, तो हमारा जो साइज़ निकल के आया ग्यारह एम एम। तो ये ग्यारह एम एम का आप लगा के देखेंगे तो ग्यारह एम एम का बिल्कुल फिक्स आएगा उसमें। तो इसी तरह से आप देखिए, हम्म, पाँच, अगर हम पाँच सूत का उठाते हैं, हमने यहाँ से लिया पाँच, पाँच को मल्टीप्लाई कर दिया पाँच से, इसमें प्लस कर दिया एक, तो ये आ गया हमारा पाँच मल्टीप्लाई पाँच पच्चीस और एक आ गया हमारा छब्बीस एम एम। तो हमारे पाँच सूत के बोल्ट में लगेगा छब्बीस एम एम का। ऐसे ही हम देख लें सात सूत का, तो हमने यहाँ से सात लिया, सात को मल्टीप्लाई कर दिया पाँच से और इसमें प्लस कर दिया एक, तो सात पंजे पैंतीस और एक, ये हमारा आएगा थर्टी सिक्स एम एम का। ये सात सूत के बोल्ट में हमारा जो स्पैनर लगेगा वो होगा छत्तीस एम एम का। तो इसी तरह से हम देख लेते हैं आठ सूत के बोल्ट में, आठ सूत के बोल्ट में हमारा किस तरह से स्पैनर लगेगा। तो देखिए आठ, आठ को हमने मल्टीप्लाई कर दिया पाँच, प्लस कर दिया एक, तो जो हमारा आया इकतालीस, ये हो गया हमारा इकतालीस एम एम। तो इस पर जो हमारा स्पैनर लगेगा वो होगा इकतालीस एम एम का। अब देखिए एक दो तीन हमारे बचे। अब इनका थोड़ा सा अलग होता है। अब मैं आपको बताता हूँ, अगर हम तीन सूत का यहाँ से लेते हैं, तीन सूत हमने लिया, तीन मल्टीप्लाई कर दिया पाँच, इसमें हम लोग को जो प्लस हम इसमें एक किए हैं वो हम लोग को इसमें नहीं करना है। तो तीन मल्टीप्लाई पाँच, तीन पंजे पंद्रह, तो ये आ गया हमारा पंद्रह एम एम। तीन सूत में जो तीन सूत का जो हेड होता है उसमें हमारा लगेगा पंद्रह एम एम का स्पैनर। इसी तरह से आप देखिए चार सूत का, चार सूत को भी हमें ऐसे ही करना है, चार मल्टीप्लाई पाँच और चार पंजे <clears throat> बीस, तो ये हो गया हमारा बीस, इसमें हमारा स्पैनर लगेगा बीस एम एम का। इसी तरह से आप देखिए छः सूत का सेम है, इसका भी छः मल्टीप्लाई पाँच, इसका हो गया तीस, तीस एम एम। तो देखिए ये बहुत ही आसान है, आप इसको निकाल सकते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको बताया ये एक फार्मूला है, आप इसको देख सकते हैं, ये बहुत ही इजी है, आप निकाल सकते हैं इसको आराम से। कहीं भी आप ज़्यादातर देखते होंगे जो पाइपलाइनें होती हैं उनके जो फ्लिंच होते हैं उनमें ज़्यादातर सूत साइज़ के ही बोल्ट डाले जाते हैं, और जो मशीन सब होती हैं उनमें सब एम एम साइज़ के बोल्ट आते हैं। तो इसलिए इंडस्ट्री एरिया में ये प्रॉब्लम होती है कि सूत साइज़ के अलग से स्पैनर कोई नहीं मंगाना चाहता, तो आप एम एम वाले जो स्पैनर होते हैं वो ही सूत साइज़ में यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह से एक नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए खुश रहिए और अपनी फैमिली को भी खुश रखिए।